देश में करोना से बने हाल को देखते हुए थल सेना पोविड अस्पताल खोलने में जुट गई है सेना की पश्चिमी कमान ने सुमवार को तीन नए अस्पताल बना कर देश को समर्पित किये हैं पेट्रोल और डीजल के दाम रिकॉर्ड उचाई पर जाप पहुचे हैं देश के कई शेरों में पेट्रोल के दाम सौर रुपे प्राती लीटर हो गया है अमेरिकी कमपनी फाइजर बायो टेक जल्दी 12-15 साल तक के बच्चों के लिए कोरोना का टीका लांच करने वाली है बताया जा रहा है कि ये टीका 100% असरदार होगा अब तक 18 से कम उमर के बच्चों के लिए कोरोना का टीका नहीं बना है 13 माई इद के मौके पर रिलीज होने वाली सल्मान की फिल्म राधे के परमोशन के सिलसले में बात करती हुए सल्मान ने बताया कि हम नुकसाद छेल लेंगे लेकिन इस महमारी के दौर में अपने फैंस का दिल जरूर बहलाएंगे अपना कमिटमेंट पूरा करेंगे डिली के मुखेमंद्री अरविंद केजरिवाल ने प्राधान मंतरी नरेंग मोदी को चिठी लिकर देश जबर में करोन वैक्सीन की कमी दूर करने को लेकर सुझाव दिये हैं ट्रेन में सफर के दौरान यात्रियों को कोरोना प्रोटोकॉल का पालन करना अनिवार रही है जिसमें सोशल टिस्टेंसिंग का पालन करना और मास्क लगाना अनिवार रही है रेडवे दुआरा जारी निर्देशों के मताबिक रेडवे परिसर और ट्रेन में मास्क नहीं पहने वाले को 500 रुपे जुर्माना लगेगा कोरोना की दुसरी लहर के बीच यूपी में अभी कोरोना कर फ्यूल लगा हुआ है केविन पीटर्सन इन दिनों मालदीप में चुट्टियां मना रहे हैं पीटर्सन आईपियल में कमेंटरी करने भारत आए थे लेकिन करोना के कारण लिग को अनिश्चित काल के लिए इस्थागित कर दिया गया केश में ऑक्सीजन की कमी वैक्सीनेशन की धीमी रफटार समेत अनिये कई मुद्दों पर सुप्रीम कोर्ट में पिछले कई दिनों से सुनवाई चल रही है अब इस दोरान किंद्र सरकार ने कोर्ट में हलफ नामा दायर कर आती उत्सा में फैसले ना लेने की सला देडाली कोरोने संकट के बीच बीजेपी के राष्टी अध्यक्ष जेपी नडडा ने कॉंग्रेस पार्टी की अंत्रिम अध्यक्ष सोनिया गांधी को पांच पन्यों की चित्थी लिकी है जेपी नडडा ने शिकायती लहजे में अपने पत्र में कहा है कि कॉंग्रेस पार्टी मह हमारी काल में भी नाकारात्मक राजनीती करने से बास नहीं आ रही है.